तो nothing phone 1 के बारे में इसी साल के एंड में लॉन्च होने की कंफर्मेशन आई है। ये मार्च 2022 में जब इसका लॉन्च इवेंट रखा गया था और मेरे हिसाब से अब तक के सबसे ज़्यादा हाइप्ड वाला फ़ोन भी है। इसलिए ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि इसके पीछे भी Carl Pei का हाथ है। आपको याद होगा वन प्लस नॉर्ड जब आया था तो उसकी भी इसी के जैसी ही हाइप हुई थी। उस टाइम पे हमने उसको घोषित किया था, मतलब ये अनाउंस किया था कि ये one of the most hype smartphone बना था उस साल का, यानी ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ट्वेंटी की बात हो या दो हज़ार बीस इक्कीस की बात ऐसे जब वो वाला फ़ोन आया था। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि वन प्लस नॉर्ड कब आया था, क्योंकि उस साल बहुत ही ज़्यादा हाइप हुई थी उस वाले फ़ोन के बारे में। तो सेम कुछ यहाँ भी वही, अ, सीन नज़र आ रहा है, क्योंकि इस वाले फ़ोन के बारे में भी बहुत ज़्यादा इसकी हाइप की गई है Carl Pei के द्वारा, क्योंकि इन्होंने कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली एप्पल को टारगेट किया था और ये भी बताया था कि हम भी एप्पल की तरह एक इकोसिस्टम बिल्ड करने की प्लानिंग में है। तो कंपनी के founder ने ये कंफर्म किया था कि ये वाला फ़ोन यानी फ़ोन वन इस साल के एंड में हमें देखने को मिल सकता है। यानी समर उन्होंने कहा था, अगर यूरोप के हिसाब से समर देखा जाए तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, यानी ये कभी भी इन महीनों में ये दस्तक दे सकता है। तो प्रॉबली ये भी हो सकता है कि शायद आने वाले कुछ वीक में इसके कुछ ना कुछ टीज़र वगैरह डालने शुरू कर सकते हैं। हालांकि, अ, फ्लिपकार्ट में इसका Support पेज ऑलरेडी लाइव हो चुका है, वहाँ पे नथिंग अनलाइक नथिंग कुछ करके ऐसे टैगलाइन डाली गई है, लेकिन वहाँ पे भी फ़ोन की कुछ स्पेसिफिकेशन नहीं शेयर किए थे, कुछ वही डिटेल शेयर की थी जो कि मार्च वाले इवेंट के हिसाब से उठाई गई। हालांकि इस वाले फ़ोन से लॉन्च होने से पहले अभी कुछ दिन पहले इन्होंने अपना लॉन्चर अनाउंस किया था, क्योंकि पहले ही कहा गया था कि जब मई के महीने में इसका लॉन्च, लॉन्चर अनाउंस होगा, जो कि कुछ सिलेक्टेड स्मार्टफोन के लिए होगा, लाइक दैट सैमसंग, गूगल, बाकी फ़ोन्स में Support नहीं करेगा। लोगों ने इसके लॉन्चर्स ट्राई किए थे, सोशल मीडिया पे स्क्रीनशॉट शेयर किए थे, कुछ वैसा ही नज़र आया था जैसा कि इन्होंने लॉन्च इवेंट में कुछ फ़ोन की झलकियाँ दिखाई थी फ्रंट में स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो लॉन्चर भी कुछ सेम कुछ ऐसा ही महसूस हुआ था, हालांकि कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं था। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इसी फ़ोन के बारे में, क्योंकि इस वाले फ़ोन के कुछ specifications ट्विटर पे लीक किए गए हैं, जिसके हिसाब से लग रहा है कि इस वाले फ़ोन के बारे में बात करना बनता है। हालांकि ये सारा कुछ र्यूमर है, कंफर्मेशन अभी तक फ़िलहाल ब्रांड की तरफ से या फिर कंपनी की तरफ से कुछ नहीं आई है, केवल मन की बातें हैं। हालांकि पिछले कुछ हफ्तों में इसके कुछ कॉन्सेप्ट रेंडर्स भी लीक किए गए थे और उनके हिसाब से भी देखा गया था कि फ़ोन, क्योंकि लास्ट टाइम जब इन्होंने कुछ चीज़ें शेयर करी थी ट्विटर पे, उसी के बेस पे इसके कुछ कॉन्सेप्ट रेंडर्स भी निकल के सामने आए थे, जो कि देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव भी लग रहे थे। क्योंकि हमें पता है कि जो कॉन्सेप्ट रेंडर्स होते हैं वो एक तरह की, अ, क्या बोलते हैं उसको, कि एक तरह की मन की कल्पनाएं होती हैं कि कुछ, कि फ़ोन कुछ ऐसा भी हो सकता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब फ़ोन लॉन्च होता है मार्केट में, तो उसके बाद जब कॉन्सेप्ट रेंडर्स और या फिर फ़ोन एक्चुअल मिलाए जाते हैं तो बहुत रेयर केस में मिलते हैं, नहीं अदरवाइज तो सिक्सटी परसेंट मिलता है या फिर कभी-कभी <laughs> कुछ भी नहीं मिलता है। तो ये कॉन्सेप्ट रेंडर्स ऐसे काम करते हैं। तो इस वाले फ़ोन के भी कॉन्सेप्ट रेंडर्स निकल के बाहर आए थे, जिनके हिसाब से देखने में तो फ़ोन बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा था। अब फाइनल प्रोडक्ट क्या निकलता है कंपनी की तरफ से, ये तो जब लॉन्च होगा तभी पता चले। तो अफवाह ये है कि अगर आप बेल नोटिफिकेशन बेल नोटिफिकेशन के साथ अगर ये वाला चैनल सब्सक्राइब कर लोगे तो 2000 की फैमिली हम भी कंप्लीट कर लेंगे। तो ट्विटर पे एक टिपस्टर है मिस्टर राघवेंद्र, उन्होंने इस वाले फ़ोन के कुछ लीक्स शेयर किए हैं ट्विटर पे। हालांकि ये सारे लीक्स इस वाले फ़ोन के यूज़र मैनुअल गाइड से लिए गए हैं, जो कि अमेजन इंडिया के वेबसाइट पे ये लाइव है। मतलब कि फ़ोन वन की user manual guide already launch हो चुकी है, वहाँ से इसके कुछ स्पेसिफिकेशन शेयर किए गए थे। जैसे कि हाईलाइट या की स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसमें एक एमोलेड वाली डिस्प्ले बताई जा रही है, जैसे कि पहले ही ब्रांड ने कंफर्म किया था। साथ के साथ स्नैपड्रैगन का एक एसओसी बताया जा रहा है, जो कि ऑलरेडी ब्रांड ने कंफर्म किया था। इसमें साथ के साथ कुछ कैमरा इन्फॉर्मेशन के बारे में भी बताया जा रहा है, कुछ बैटरी इन्फॉर्मेशन के बारे में भी निकल के सामने आई है, जिसके हिसाब से देख के लग रहा है कि फ़ोन में कुछ नया नहीं देखने को मिल रहा है, जैसा कि Carl Pei ने प्रॉमिस किया था या फिर उन्होंने अनाउंस किया था, या फिर यूँ कहा जाए कि कंपटीशन देने के लिए एप्पल को टारगेट किया था। तो कुछ स्पेसिफिकेशंस को देख के तो कुछ मुझे नया नहीं लग रहा है। <laughs> हो सकता मुझे भी ऐसा लग रहा था कि अगर आप एप्पल को टारगेट कर रहे हो तो हो सकता है शायद उसके बराबर कुछ चीज़ें देने की कोशिश की, लेकिन ये कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली खुद का प्रमोशन है बिना कुछ पैसा लगाए हुए, क्योंकि अगर हम किसी बड़ी ब्रांड को टारगेट करेंगे तो लोग हमारे बारे में बातें करना ज़रूर शुरू कर देंगे। तो एक कहते हैं ना कि mouth to mouth mouth to mouth promotion हो प्रमोशन हो जाएगा। तो कुछ यहाँ पे मुझे फील हो रहा है, क्योंकि जो इसके स्पेसिफिकेशन निकले हैं उसके हिसाब से अगर बात की जाए तो कुछ नया एडवांस तो मुझे नहीं फील हो रहा है। हालांकि जो बुक से लीक हुई तो उसके बारे में अगर बात की जाए तो 6.43 इंच की एक सुपर एमोलेड वाली डिस्प्ले 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ ये आएगी, मतलब बताया जा रहा है कि इसमें हो सकता है। साथ के साथ H D R ten plus certified भी हो सकता है। एस ओ सी के बारे में अगर बात की जाए तो स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट जी वाला प्रोसेसर बताया जा रहा है, जो कि 2.3 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड होगा। हालांकि eight G B RAM and one twenty eight G B के बारे में भी बताया जा रहा है, लेकिन फिलहाल ऐसा लग रहा है कि इस वाले फ़ोन के कुछ और वेरिएंट्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। प्रॉबली ये भी हो सकता है कि ये फ़ोन सिक्स जी बी से स्टार्ट हो, या ये भी हो सकता है कि maximum two fifty six G B तक ये जा सके। लेकिन जो लीक्स आई हैं उसके हिसाब से लग रहा है कि ये मल्टीपल वेरिएंट में वाला फ़ोन हमें देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो कुछ कैमरा इन्फॉर्मेशन के बारे में भी निकल के सामने आई। कहा यह जा रहा है कि 50 मेगापिक्सल का कैमरा इसमें हो सकता है प्राइमरी वाला, 8 का हमें अल्ट्रा वाइड सेंसर भी देखने को मिल सकता है, साथ के साथ एक 2 मेगापिक्सल का लेजेंडरी कैमरा भी देखने को मिल सकता है। सेल्फी शूटर की बात करा जाए तो 32 मेगापिक्सल का बताया जा रहा है, जो अभी ई बुक में लीक हुआ था। साथ के साथ कुछ कैमरा Features भी दिखेंगे जो कि हर हर फ़ोन में होते हैं। पैंतालीस सौ एम की बैटरी भी बताई जा रही है, लेकिन इसकी क्या फास्ट चार्जिंग होगी या फिर कितने वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा, ये फ़िलहाल अभी र्यूमर्स ही बना हुआ है। लेकिन ये ज़रूर कहा जा रहा है कि इस वाले फ़ोन में वायरलेस चार्जिंग का सभी सपोर्ट होगा, साथ के साथ रिवर्स रिवर्स चार्जिंग का भी इसमें सपोर्ट देखने को मिल सकता है। हालांकि ये सारा कुछ अभी फ़िलहाल लीक्स है जो कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ, लेकिन ये भी हो सकता है कि जो ई बुक इसकी अपलोड हुई है फ़ोन की अमेज़न वाले पेज पे, तो क्या पॉसिबल ही हो सकता है कि वो भी एक तरह से फेक ही हो, क्योंकि अभी भी ब्रांड की तरफ से कोई कंफर्मेशन नहीं निकल के सामने आई थी कि हम क्या इसमें हाईलाइट स्पेसिफिकेशंस होते हैं। हालांकि लॉन्च इवेंट में इन्होंने ये कंफर्म किया था कि एमोलेड वाली डिस्प्ले होगी, स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर होगा, साथ के साथ इसका जो ओएस वगैरह होगा वो एक न एक तरह से एप्पल वाले इकोसिस्टम के, के हिसाब से इसको बिल्ड किया जाएगा। हालांकि एंड्रॉयड 12 के साथ ये नथिंग ओएस के साथ ये वाला फ़ोन लॉन्च होगा, ये ऑलरेडी पहले से कंफर्म हो चुका था। तो मेरे हिसाब से इस वाले फ़ोन में अगर जो स्पेसिफिकेशंस लीक हुई है तो कुछ नया नहीं महसूस हो रहा है या फिर नया भी नहीं लग रहा है। अब ये देखना होगा कि क्या एक्चुअल होता है, आखिर क्या स्पेसिफिकेशंस बाहर निकलते हैं, तो थोड़ा सा ना हमें इंतज़ार ज़रूर करना पड़ सकता है। आने वाले कुछ हफ्तों में या फिर कुछ वीक्स की बात करा जाए या फिर कुछ दिन के बाद इसके ना कुछ धीरे धीरे details कंपनी टीज करना ज़रूर शुरू कर देगी। जैसे ही कुछ ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन निकल के बाहर आती है, मैं आने वाले टाइम में आपको अगले वीडियो में ज़रूर आपसे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो फ़िलहाल इस वाले फ़ोन के बारे में आप लोग की क्या ओपिनियन है या क्या विचार है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में मन की बातें लिख के ज़रूर बता देना। और अगर आप ये जानना चाहते हो कि इंडिया में Xiaomi 11 Lite कब लॉन्च होगा, तो वाला वीडियो आपको इधर मिलेगा। और अगर आप एक वैल्यू फॉर मनी ईयरबड्स ढूंढ रहे हो तो उस वाले तो वो वाला वीडियो आपको इधर मिलेगा। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe ज़रूर कर देना। मेरा नाम विकास, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye and always keep smiling. जय हिंद।